Bollywood के सुपरस्टार सलमान खान अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर काफी सुर्खियों में रहते हैं। एक समय था जब सलमान खान का नाम एक से बढ़कर के एक विवादों में आया था। इसकी शुरुआत साल 1998 काला हिरण के शिकार के मामले से शुरू हुई थी। इसके बाद सलमान खान का नाम हिट एंड रन केस से जुड़ा था। आज tldc media की इस खास रिपोर्ट में हम आपको सलमान खान से जुड़े ऐसे ही विवादों के बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए एक नजर डालते हैं सलमान खान की लाइफ से जुड़े विवादों पर। तो हम पहले नंबर पर बात करेंगे काला हिरण केस के बारे में। सलमान खान की लाइफ में विवादों की शुरुआत साल 1998 में हुई थी। फिल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग के लिए जब सलमान खान जोधपुर गए थे। आरोप है कि तब सलमान खान फिल्म की कास्ट के साथ भवाद गांव में शिकार करने पहुंचे थे। इस दौरान काले हिरण का शिकार किया गया। इसका आरोप सलमान खान पर लगा था। इसके बाद सलमान खान पर एक और शिकार का आरोप लगा था। सलमान खान इस केस में एक साल की सजा भी काट चुके हैं। दूसरे नंबर पर बात करेंगे हिट एंड रन केस की। काले हिरण के शिकार के बाद सलमान खान का नाम एक ऐसे केस से जुड़ा जिसने भाईजान की लाइफ एकदम बदल कर रख दी। ये मामला था हिट एंड रन का। सलमान खान पर आरोप लगा था कि एक्टर ने अपनी कार लैंड क्रूजर से फुटपाथ पर सो रहे पांच लोगों को कुचल दिए थे। इस हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई थी। खबरों में बताया जाता है कि सलमान खान इस दौरान नशे की हालत में थे, लेकिन कोर्ट ने सबूतों के अभाव में सलमान खान को साल 2015 में इस केस से बरी कर दिया था। कहा जाता है कि सलमान खान ने इस हादसे के बाद बीइंग ह्यूमन की शुरुआत की थी। तीसरा कंट्रोवर्सी में सलमान खान पर एक्ट्रेस को परेशान करने का आरोप लगा था। सलमान खान की लव लाइफ भी काफी चर्चा में रही थी। सलमान खान और ऐश्वर्या राय का अफेयर सुर्खियों में रहा था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जब ऐश्वर्या राय और सलमान खान का अफेयर चल रहा था तब एक्टर ने कई बार मारपीट की थी। कहा जाता है कि ऐश्वर्या राय ने सलमान खान पर परेशान करने के आरोप लगाए थे। खबरों के अनुसार इस विवाद के बाद से ऐश्वर्या राय सलमान खान को देखना भी पसंद नहीं करती हैं। इसके अलावा विवेक ओबरॉय समेत कई स्टार्स सलमान खान पर कई गंभीर आरोप लगा चुके हैं। लेकिन आपको बता दें कि सलमान खान ने इन सभी आरोपों को लेकर कभी कोई खास रिएक्शन नहीं दिया। चौथे नंबर पर बात करेंगे सलमान खान के विवादित बयान के बारे में। सलमान खान कई मुद्दों पर ऐसे बयान दे चुके हैं जिनको लेकर काफी विवाद हुआ था। सलमान खान का पहला बयान 26/11 हादसे पर था। सलमान खान ने कहा था कि इस 26/11 हमले को इसलिए ज्यादा तवज्जो दी गई थी क्योंकि इसमें अमीर और विदेशी लोग मरे थे। सलमान खान का दूसरा बयान सुल्तान फिल्म की शूटिंग के दौरान का है, जब सलमान खान ने कहा था कि जब वो अखाड़े से आते जाते हैं तब उन्हें रेप पीड़िता जैसा फील होता है। सलमान खान के इस बयान को लेकर काफी विवाद हुआ था। सलमान खान का तीसरा बयान जंग को लेकर था, जिसमें सलमान खान ने कहा था कि जो जंग के ऑर्डर देते हैं उन्हें जंग में हथियार देकर भेज देना चाहिए।
सलमान खान का ये बयान काफी सुर्खियों में रहा था। सलमान खान का चौथा बयान टाइगर जिंदा है के दौरान का है, जब उन्होंने ऐसे शब्द का इस्तेमाल किया था जिसे सुनने के बाद वाल्मीकि समाज भड़क गया था। इसके बाद वाल्मीकि समाज ने सलमान खान के खिलाफ केस दर्ज करवाया था। पांचवें कंट्रोवर्सी में हम बात करेंगे सलमान खान के थप्पड़ कांड का। सलमान खान पर कई स्टार्स के साथ मारपीट करने के आरोप लगे हैं। सलमान खान पर आरोप है कि उन्होंने एक पार्टी के दौरान रणबीर कपूर को थप्पड़ जड़ दिया था। इसके अलावा रिपोर्ट्स के अनुसार सलमान खान एक फिल्म के सेट पर कैटरीना कैफ को भी थप्पड़ मार चुके हैं। वहीं सलमान खान ने गुस्से में एक बार Bollywood के सुपरस्टार शाहरुख खान को भी थप्पड़ जड़ दिया था। इन सब विवादों के अलावा सलमान खान बिग बॉस से लेकर अवार्ड शो तक कई स्टार्स के मजाक तक बना चुके हैं, जिसकी वजह से सलमान खान को लोगों के विरोध का सामना भी करना पड़ा था। तो बाकी आपकी क्या राय है सलमान खान के इन विवादों को लेकर? आप हमें कमेंट कर हमें जरूर बताएं।